एक क्वेश्चन नंबर सेवन जो है ये ओल्ड बुक में से मैं आपको और करा रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर सेवन है ये ओल्ड बुक का, तो आप इसको भी देखिएगा। सबसे पहले मैं आपको ना ये क्वेश्चन नंबर सेवन जो करा रहा हूँ ना, मैं पहले इसकी लैंग्वेज पढ़ाता हूँ, क्योंकि ये क्वेश्चन अलग है। जो मैंने पहले कराए हैं वीडियो में, दो सवाल कराए हैं अभी अभी पीछे, ये उनसे भी अलग है। देखो बेटा जी, मैं आपको बताता हूँ, समझ लो ये तीसरी वैरायटी है जो मैं कराने जा रहा हूँ, थर्ड वैरायटी है ये। देखो इसमें लिखा है कि R and S are partner, इसमें आर एस दो पार्टनर हैं, उनकी रेशो पाँच तीन है, ये उनकी ओल्ड ratio है। इसमें टी ने ज्वाइन करा, अब टी ज्वाइन कर रहा है एज ए न्यू पार्टनर, तो टी फर्म में आ रहा है नया पार्टनर बन के। अच्छा देखो इस क्वेश्चन में ना ये नहीं बताया कि टी जब फर्म में आएगा तो कितने शेयर से आ रहा है, टी का फर्म में क्या शेयर होगा अभी वो खुलासा नहीं करा। अब आगे देखो क्वेश्चन की लैंग्वेज क्या कह रही है, R gives one fourth of his share and S gives one fifth of his share to the new partner. Actually ये तो आपको मालूम है ना कि जब टी आता है, जब टी आता है तो ये जो आर एस है ये दोनों टी के लिए क्या करते हैं, ये दोनों टी के लिए सेक्रीफाइस करते हैं। इसमें ना आर और एस के ना जो सेक्रीफाइस है बता रखे हैं कि R gives one fourth of his share. देखो इसमें ना ये बताया कि आर टी के लिए कितना दे रहा है, आर टी के लिए कितना देगा, लेकिन बेटा जी याद रखना कोई सीधा ये ये नहीं लिखा कि आर टी के लिए वन बाय फोर दे रहा है। लैंग्वेज में एक वर्ड आ रहा है, ध्यान से सुनो, ऑफ इज. ये जो वर्ड है ना ऑफ इज, इसका बड़ा महत्व है। ये ऑफ इज की वजह से लैंग्वेज बदल रही है। आर पता है टी को क्या कह रहा है, आर टी को कह रहा है कि आर टी को कह रहा है कि आर टी को जो देगा ना वन फोर्थ देगा, आर टी को वन बाय फोर देगा। ऑफ हिज शेयर का मतलब अपने शेयर का, ये हिंदी है इसकी, अपने हिस्से का, यानी कि जितना आर का खुद का हिस्सा है ना, आर का फर्म में क्या हिस्सा है, पांच तीन की ratio है, तो आर का फर्म में क्या हिस्सा है, पांच बटे आठ है ना। वो कह रहा है मैं अप, आर कह रहा है मैं अपने शेयर का, अपने शेयर का वन फोर्थ दूंगा। तो यहां पर भी का साउंड आ रहा है ना, का का मतलब हो गया इंटू होगा। और एस भी यही कह रहा है, एस कह रहा है मैं वन फिफ्थ दूंगा, सीधा वन फिफ्थ नहीं, ऑफ इज, ऑफ इज का मतलब अपने शेयर का। एस कह रहा है मैं अपने हिस्से, अपने शेयर का दूंगा एस को, तो एस का जो हिस्सा उसका। तो बेटा जी याद रखना ये जो क्वेश्चन नंबर सेवन है इसकी निशानी बता दूं, इसमें ये जो आ रहा है ना क्वेश्चन में ऑफ हिज, इस ऑफ हिज से लैंग्वेज बदल जाती है। इसका मतलब होता है आर अपने शेयर का दे रहा है और एस अपने शेयर का, और यहाँ पे का आ रहा है तो यहाँ पे मल्टीप्लाई होगा पहले। अब ये मैंने क्वेश्चन तो आपको पढ़ा दिया है, लेकिन अब मैं इसको कॉपी पर करके दिखाता हूँ मैं एक्चुअली क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ। बेटा जी इसमें बेटा जी टी आ रहा है, टी आ रहा है, और बताओ आर एस दोनों ने क्या करना है इसके लिए, सेक्रीफाइस करना है ना। बेटा जी याद रखना ये क्वेश्चन नंबर सेवन में भी ना, इस क्वेश्चन नंबर सेवन में भी पहले आपको सेक्रीफाइस जो है वो निकालने पड़ेंगे। सेक्रीफाइस इसमें गिवन नहीं है, पहले आपको सेक्रीफाइस कैलकुलेट करना पड़ेगा कि आर ने टी को कितना दिया और एस ने टी को कितना दिया। मैं आपको पहले आर एस के सेक्रीफाइस दिखाता हूं।
आर क्या बोल रहा था, याद है क्या बोल रहा था? आर कह रहा था आर आर एस की अपनी ratio क्या है पता है? पाँच तीन है। तो बताओ आर का अपना शेयर कितना है? फाइव बाई एट। तो आर कह रहा है मैं अपने शेयर का, जो उसका हिस्सा है फाइव बाई एट, अपने शेयर का, और जहां का आ गई इंटू लग गया, अपने शेयर का वन बाय फोर वो टी को देगा। तो बेटा जी पहले आपको ना आर का सेक्रीफाइस निकालना पड़ेगा, आर के शेयर को वन बाय फोर से इंटू करो, अपने शेयर का, तो हिंदी में आ रहा है अपने हिस्से का, तो वो ऐसे निकलेगा अपने हिस्से का वन बाय फोर। तो पहले आर के शेयर का वन बाय फोर मल्टीप्लाई करके निकालो तो सही, जो कि आएगा five by thirty two. Calculate करो आठ चौके बत्तीस। तो ये जो बेटा जी अपने शेयर का वन बाय फोर है तो मल्टीप्लाई करा, अब ये जो पांच बटे बत्तीस आया ना, ये सेक्रीफाइस आया है, यानी कि आर ने टी को जो सेक्रीफाइस करा वो ये करा। और ऐसे ही एस है, एस कह रहा है मैं अपने शेयर, एस का खुद का शेयर कितना है पता है? थ्री बाई एट है ओल्ड, तो वो अपने शेयर का वन फिफ्थ, तो एस कोई टी को सीधा वन फिफ्थ थोड़ी दे रहा है, अरे सीधा वन फिफ्थ नहीं दे रहा, अपने शेयर का दे रहा है। तो पहले उसके शेयर का मतलब कि मल्टीप्लाई करो वन फिफ्थ से, तो जो मल्टीप्लाई करने के बाद अपने शेयर का वन फिफ्थ ऐसे निकलता है, उसके शेयर का वन फिफ्थ इंटू करके और मल्टीप्लाई करके ये थ्री बाय फोर्टी आएगा। तो ये जो थ्री बाय फोर्टी आएगा ना, ये एस बेटा जी सेक्रीफाइस कर रहा है किसके लिए? टी के लिए, एस टी के लिए ये दे रहा है। तो ये लैंग्वेज, ये जो क्वेश्चन है ना, ये लैंग्वेज में ये जो वर्ड है ना ऑफिस, इसका मतलब होता है आर अपने हिस्से का दे रहा है, तो यहाँ मल्टीप्लाई करना पड़ता है तब सेक्रीफाइस आते हैं। और ये आर के शेयर का और ये एस के शेयर का, तो ये मल्टीप्लाई करके जो आया है, आर और एस ने सीधा सीधा, मतलब कि इस आर एस ने सीधा सीधा one by four one by five नहीं दिया, अपने शेयर का one by four one by five दिया, तो मल्टीप्लाई करके जो निकलेगा वो सेक्रीफाइस आएंगे। और अब देखो बेटा जी ये सेक्रीफाइस आ गया ना, जब भी ये ऑफिस वाला केस आए ना, इसे केस कहते हैं, ऑफिस अपने शेयर का, तो ऐसे पहले मल्टीप्लाई करो और जो बाहर आएगा वो सेक्रीफाइस है। हाँ एक बार ये सेक्रीफाइस आ गए ना आर एस के सेक्रीफाइस, अब आगे वही होगा, आगे वही न्यू शेयर निकलेंगे, हर क्वेश्चन में वही हो रहा है, ओल्ड शेयर माइनस में सेक्रीफाइस, वही ओल्ड में से सेक्रीफाइस घटा हुआ। अच्छा अब आर का निकालते हैं, चलो न्यू शेयर, are का नया शेयर कैसे निकलेगा? पहले बताओ आर का ओल्ड कितना था, याद है आर का ओल्ड वही था फाइव बाई, उसमें से आर ने कितना दे दिया चलो बताओ टी को, और वो यहां देखो आर ने टी को ये दिया, ये वन बाय फोर नहीं, ये फाइव बाय थर्टी टू जो मल्टीप्लाई करके निकाला था, तो आर के ओल्ड में से ये फाइव बाय थर्टी टू घटाओ जो आर ने टी को दिया, आर ने टी को ये दिया। और ऐसे ही एस का, एस का ओल्ड बताओ कितना था, और एस ने कितना दिया था टी को, याद है एस ने दिया था थ्री बाय फोर्टी, ये देखो एस ने ये जो मल्टीप्लाई करके निकाला था सेक्रीफाइस, तो एस ने टी को ये दिया, तो ओल्ड में से सेक्रीफाइस घटाओ ओल्ड में, और बस ये आर का क्या आ जाएगा कैलकुलेट कर लो न्यू शेयर, और ये एस का भी आ जाएगा न्यू शेयर। हाँ देखो इसमें नीचे एलसीएम बत्तीस आठ है, एक बात बताऊँ इसमें एलसीएम बड़ा लेना पड़ेगा, बत्तीस और आठ का एलसीएम जो है ना 160 बनेगा, कैलकुलेट करके देखना 160, तो 160 एलसीएम लोगे तो ये आ जाएगा आठ को बीस, 160 से डिवाइड करो ये 20 आएगा, 20 पंजे सौ, ऊपर आएगा 100 ये हंड्रेड माइनस ये बत्तीस पंजे एक सौ साठ, पंज पंजा पच्चीस, तो ये सौ माइनस पच्चीस, यानी कि अगर मैं यहाँ लिख दूँ तो पचहत्तर बटे एक सौ साठ। ये क्या आ रहा है पता है? ये आर का वो आ रहा है न्यू शेयर, और ऐसे एस का निकालते हैं वन सिक्सटी, तो ये बीस, ये भी आठ से डिवाइड होगा बीस, बीस तिया साठ, और ये चालीस चौके एक सौ साठ होता है तो चार तीय बारह, तो ये आ रहा है forty eight by one sixty. ये क्या आ रहा है पता है आपको? ये एस का न्यू शेयर आ रहा है, ये एस का न्यू शेयर। और इसमें आपको पता है इस क्वेश्चन में टी का तो न्यू शेयर दे ही नहीं रखा, टी कितने शेयर से आया क्वेश्चन में था ही नहीं कि टी कितने शेयर से आया, क्वेश्चन पढ़ लेना। टी का शेयर ऐसे निकलेगा जितना आर ने सेक्रीफाइस करा और जितना एस ने करा, पहले भी ऐसे ही करते हो, जितना आर ने सेक्रीफाइस करा जितना एस ने। अब बताओ आर ने कितना सेक्रीफाइस करा था, याद है? फाइव बाय थर्टी टू, भूल मत जाना। और एस ने कितना करा था? थ्री बाय फोर्टी। तो ये दोनों जोड़ो, five by thirty two, three by forty, जो सेक्रीफाइस करा था जोड़ लो। इसके नीचे भी 160 एलसीएम जाएगा, बत्तीस पंजे एक सौ साठ और पंज पंजा पच्चीस प्लस चालीस चौक एक सौ साठ, चार तीय बारह, इसके नीचे सैंतीस बटे एक सौ साठ। ये सॉल्व कर लेना, सॉल्व कर लोगे ना, सॉल्व करके देख लेना, ये बारह है, सॉल्व करके ये सैंतीस बटे एक सौ साठ। तो ये टी का न्यू शेयर आ गया। अब ये न्यू शेयर आ गया टी का, ये एस का 48 और ये आर का 75, और सबके नीचे 160 160 ही है। तो बेटा जी इनकी new ratio बताऊं कितनी आएगी, ऊपर लिख देता हूं। इनकी नई रेशो आ जाएगी आर एस और टी की, पता है नई रेशो आ रही है पिचहत्तर, अड़तालीस और सैंतीस, ये इनकी new ratio आ रही है, चाहे तो क्वेश्चन में चेक कर लेना। ये आर एस टी की नई रेशो आ गई। तो new ratio निकालने का ये तरीका है। दिक्कत क्या है, ध्यान से देखो, क्वेश्चन वही है, पहले सेक्रीफाइस निकाले गए, पहले सेक्रीफाइस निकाले फिर न्यू शेयर निकाले, यानी कि वही तरीका, सेक्रीफाइस न्यू शेयर, ये सेक्रीफाइस निकाले और ये न्यू शेयर निकाले, तो बात सारी वही है, लेकिन कहानी को समझो थोड़ा सा। यहां पर ये केस थोड़ा अलग है, ये केस अलग है, इसमें ऑफिस आ रहा था, आर कह रहा है मैं अपने शेयर का दूंगा, और जहां कहां लगती है पहले इंटू आई होता है, आर सीधा वन बाय फोर नहीं दे रहा बच्चों, अपने शेयर का तो मल्टीप्लाई होगा। तो ऑफिस वाले क्वेश्चन में पहले मल्टीप्लाई करके निकाला करो। अब ये आपने एक केस समझा है, ऑफिस वाला केस था, इसमें आर के शेयर का। अच्छा बताओ, इसमें सेक्रीफाइस निकालने के लिए आर और एस के शेयर को मल्टीप्लाई करा ना, मल्टीप्लाई करा वन बाय फोर, तो ये कैलकुलेट हुआ। आपको याद है मैंने आपको पिछली वीडियो में जो क्वेश्चन कराए थे, जो ये पहले जो क्वेश्चन कराए थे वो मैंने फिफ्थ और सिक्स्थ, जो पहले फिफ्थ और सिक्स्थ करवाए थे उसमें भी पहले सेक्रीफाइस निकाल रहे थे, लेकिन फर्क क्या है, यहां पे सेक्रीफाइस कैसे निकाल रहे हैं, आर एस के जो ओल्ड शेयर हैं, जो पुराने पार्टनर के शेयर हैं, उनसे मल्टीप्लाई हो रहा है यहां। और मैं पिछला क्वेश्चन का भी आपको दिखा देता हूं एक बार, लेकिन जो क्वेश्चन नंबर छह था जो मैंने पिछली वीडियो में कराया था, उसमें क्या था, उसमें लिखा था कि जेड कह रहा था मैं वन बाय फोर तुमसे टू वन में लूंगा, तो उसमें वन बाय फोर जो जेड ने लेना है उसको टू वन में बांटा था, तो उसको मल्टी डिवाइड करने के बाद जो आया था वो सेक्रीफाइस थे। फर्क है इस सवाल में, क्वेश्चन नंबर छह में के केस अलग है और क्वेश्चन नंबर सात का केस अलग है बच्चों। क्वेश्चन नंबर सात ऑफ़िस है, इसमें आर और एस के जो ओल्ड शेयर है ना पुराने, उनसे मल्टीप्लाई हो रहा है, उनसे मल्टीप्लाई हो रहा है। और यहाँ पे देखो, यहाँ पे जो जेड शेयर आ रहा था जितने से वन बाय फोर, उसको टू वन में बांट रहे हैं और बांटने के बाद जो आ रहा है वो सेक्रीफाइस है। तो फर्क है इस क्वेश्चन नंबर की, थोड़ा सा महसूस करो इसके सेक्रीफाइस का फर्क और इसके इस क्वेश्चन नंबर सात का फर्क, दोनों में फर्क है सात और छह में बेटा जी। थोड़ा सा इसको आराम से देखना, आपको फर्क नजर आएगा जरूर इसका।